हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और ज़बरदस्त होंगे। तो देखिए, यहाँ पे हम EMRS TGT science के लिए क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन कर रहे हैं। इसके पहले भी हम एक वीडियो डिस्कस कर चुके हैं, अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं। ये हमारा सेकंड वीडियो है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, ये प्रैक्टिस सेशन देखने के साथ साथ मैंने आपको KVS प्रिपरेशन के दौरान जितने भी प्रैक्टिस सेशन करवाए थे उसको भी आप देख लीजिएगा, क्योंकि वो सारे के सारे क्वेश्चन NCERT एग्जाम्पलर से या फिर NCERT बेस्ड थे, तो वो भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं और वन बाय वन एक एक क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो देखिए, जहाँ से हमने छोड़ा था वहीं से हम इसको कंटिन्यू करते हैं। तो हमने आपको बताया है हम टोटल 128 क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करेंगे, केमिस्ट्री का, उसके बाद बायोलॉजी का, फिजिक्स का, इस तरह से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, which of the following condition will be helpful in liquefaction of gases. यानी यहाँ पे जब हम किसी भी गैस को लिक्विफाई करते हैं, गैसेस को हम लिक्विड में चेंज करते हैं, तो यहाँ पे कौन से कंडीशंस फॉलो होते हैं, कौन से कंडीशंस ऐसे हैं जो कि हेल्पफुल होते हैं, तो ये हमको यहाँ पे बताना है। देखिए फर्स्ट ऑप्शन क्या है हमारा, increase in temperature and decrease in pressure. यानी किसी, किसी भी गैस को अगर हमको लिक्विड में चेंज करना है तो हम क्या करेंगे, उसका टेम्परेचर इंक्रीज कर देंगे और प्रेशर को डिक्रीज कर देंगे, ऐसा है क्या? या फिर इंक्रीज इन बोथ, यानी टेम्परेचर भी बढ़ा दो और प्रेशर भी बढ़ा दो, या फिर डिक्रीज इन बोथ यानी टेम्परेचर भी घटा दो और प्रेशर भी घटा दो, या फिर decrease in temperature and increase in pressure. तो यहाँ पे क्या हो सकता है ये हमको देखना है। तो क्या करना है हमको, हमारे पास गैसेस हैं, गैसेस के मॉलिक्यूल क्या होते हैं, दूर दूर होते हैं, और अगर हमको इनको लिक्विफाई करना है यानी लिक्विड में चेंज करना है तो हमको क्या करना होगा, इनके इस जो ये मॉलिक्यूल हैं, जो कण हैं, उसको पास पास लाना होगा, यानी इनको ये जो मॉलिक्यूल है इसको पास पास लाना होगा। तो अगर हम मान लीजिए टेम्परेचर को सबसे पहले इंक्रीज करते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पे इसको आग दिया और इसका टेम्परेचर इंक्रीज किया, तो आप सोचिए इन कण को हमको पास पास लाना है, और अगर आप इसको टेम्परेचर देंगे मतलब इसको हीट करेंगे तो ये कण इसके पास पास आएंगे या फिर दूर दूर जाएंगे। तो ऑब्वियस सी बात है, जैसे मान लीजिए हम पास पास बैठे हुए हैं, अगर बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ जाए तो हम क्या करते हैं, दूर दूर हो जाते हैं। तो इसी तरह से गैसेस के कण भी होते हैं, अगर हम यहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो ये कण क्या हो जाएंगे, दूर दूर हो जाएंगे। लेकिन हमको क्या करना है, हमको तो इसको पास पास लाना है। <coughs> सॉरी फ्रेंड, तो यहाँ पे ये ऑप्शन हमारा रॉन्ग हो जाएगा, इंक्रीज इन टेम्परेचर, यानी अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे तो यहाँ पे कण दूर दूर जा, चले जाएंगे, ना कि पास आएंगे। तो ये ऑप्शन हमारा अप्रोप्रिएट नहीं है। सेकंड क्या है यहाँ पे, जैसे मान लीजिए अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज नहीं कर सकते तो ये ऑप्शन तो गलत हुआ, इसके साथ और क्या गलत हुआ, increase in both temperature and pressure, यानी ये भी गलत है क्योंकि यहाँ भी टेम्परेचर को बढ़ाने की बात की जा रही है। अब इससे तो एक बात क्लियर है। तो अब देखिए यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन बचा, एक है डिक्रीज इन टेम्परेचर या फिर decrease in both temperature and pressure. तो देखिए हमने आपको क्या बताया, जो गैसेस के मॉलिक्यूल हैं ये दूर दूर हैं और अगर हम इनको हीट देते हैं तो ये दूर दूर चले जाएंगे, लेकिन हमको गैस को लिक्विड में चेंज करना है, यानी इनके मॉलिक्यूल को पास पास लाना है, तो टेम्परेचर तो हम इंक्रीज कर नहीं सकते। तो एक बात तो क्लियर है कि टेम्परेचर को डिक्रीज करना होगा, लेकिन अब अगर हम बात करें प्रेशर की, तो प्रेशर को क्या करना होगा, इंक्रीज करना होगा या फिर डिक्रीज करना होगा। तो आप खुद सोचिए, अगर ये गैसेस के कण दूर दूर हैं और इनको हमें पास पास लाना है तो क्या करना होगा, इन पे प्रेशर डालना होगा, यानी इन पे प्रेशर लगाना होगा, दबाव डालना होगा। यानी यहाँ पे हमको क्या करना होगा, प्रेशर में इंक्रीज, बहुत ज़्यादा, जितना ज़्यादा प्रेशर लगाएंगे उतना ज़्यादा गैसेस के कण क्या हैं पास पास आएंगे, यानी वो लिक्विड में चेंज हो पाएंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, decrease in temperature and increase in pressure, यानी टेम्परेचर को तो हम डिक्रीज करेंगे, अगर इंक्रीज करेंगे तो कण जो है दूर दूर भाग जाएंगे। तो decrease in temperature and increase in pressure, तो इस पॉइंट को आप जो है याद रखना। नेक्स्ट देखिए, according to Bohr's model of hydrogen atom, relation between principal quantum number and and radius of stable orbit. तो देखिए ये जो है यहाँ पे मुझे आपको पूरा बोहर्स मॉडल बताना पड़ेगा, उसके बाद आप इसको जो है कंक्लूड कर पाएंगे। तो मैं आपको डायरेक्ट इसका आंसर बताती हूँ। यहाँ पे जो रेडियस होता है वो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, तो इसको आप अभी डायरेक्ट याद रखिए। मैं आपको अलग वीडियो में यहाँ पे बोहर्स मॉडल को ब-, पढ़ा दूंगी, वहाँ पे बता दूंगी। तो इससे रिलेटेड जो और भी क्वेश्चन है वो भी आपके सॉल्व हो जाएंगे। यानी ये बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है, जो ये इसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, रेडियस है, तो वो सारे के सारे वहाँ पे हम डिस्कस कर लेंगे। नेक्स्ट देखिए, diamond that we use in jewellery is, जो डायमंड होता है जिसको हम ज्वेलरी में यूज करते हैं वो क्या है, एक कंपाउंड है, एक मेटल है, या फिर मिक्सचर ऑफ कंपाउंड है, या फिर एक एलिमेंट है। तो जो डायमंड होता है वो क्या होता है, एक प्रकार का एलिमेंट होता है। नेक्स्ट देखिए क्या है, the reaction between an acid and a base. ये तो बहुत ही इजी है। एक बेसिड, सॉरी, एक एसिड और एक बेस को जब हम रिएक्ट करवाते हैं तो जो यहाँ पे प्रोसेस होता है वो क्या होता है, वो होता है हमारा न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। क्या होता है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो यहाँ पे आप देखिए हम क्या बोलते हैं, जब कभी भी आपको चींटी डंक मार दे तो वहाँ पे आपको जो है सोडा रगड़ना होता है, यानी वहाँ पे सोडा रब करना होता है। तो <clears throat> जो सोडा होता है वो क्या होता है, बेस होता है। लेकिन जो चींटी हो गई या फिर जो चींटी हो गई, मान लीजिए चींटी ने आपको काटा, तो उसमें क्या होता है, फॉर्मिक एसिड, यानी वहां पे क्या होता है, एसिड होता है। जो सोडा होता है वो बेस होता है। तो जब दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं, यानी जब हम उसको वहां पे रब करते हैं तो वो क्या हो जाता है, वो न्यूट्रलाइज हो जाता है, यानी यहाँ पे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होता है। तो आपसे पूछा भी जाता है कि मतलब इसके अप्लीकेशन क्या होते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के अप्लीकेशन क्या होते हैं। तो जैसे मान लीजिए आपको चींटी ने डंक मारा तो ये भी आपका क्या हो गया, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो गया, क्योंकि वहां पे हम सोडा को यानी बेस को रब करते हैं। इसी तरह से मान लीजिए कभी भी आपको एसिडिटी हो जाती है तो वहां पे हम यूज करते हैं milk of magnesia, milk of magnesia. तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है, बेस होता है। और हमारे पेट के अंदर क्या हो गई, एसिडिटी। तो जब हम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया को लेंगे तो वो जाएगा, जो एसिड है उसको न्यूट्रलाइज, न्यूट्रलाइज कर देगा, यानी यहाँ भी क्या होता है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ये आपको नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी में मिल जाएगा, तो इसको भी आप याद रखना। तो सिंपल से क्या पूछा गया था, एसिड और बेस का जो रिएक्शन होता है वो क्या कहलाता है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। और इसका एप्लीकेशन भी याद रख लेना आप। नेक्स्ट देखिए क्या है, which set of substance is not used for making fibre. इसमें से कौन सा सेट है सबस्टांस का जो कि फाइबर मेकिंग में यूज नहीं होता है। हमने आपसे बताया हुआ है, आप नॉट को एकदम अच्छे से देखना कहाँ पे नॉट है, एक्सेप्ट है, नॉट करेक्ट है, इस तरह से आप इन सब टर्म को याद रखिएगा। तो आपसे पूछा है कि यहाँ पे कौन सा यूज नहीं होता, यानी आपको रॉन्ग ऑप्शन यहाँ से चूज करना है। तो फाइबर बनाने में यहाँ पे सिल्क और केमिकल्स यूज भी होते हैं, यॉक हेयर या फिर कैमल हेयर भी यूज होता है, फ्लैक्स और वूल भी यूज होता है। यहाँ पे जो होता है हस्क और बोन्स, ये क्या होते हैं, ये जो है फाइबर मेकिंग में हेल्प नहीं करते हैं, यूज नहीं किए जाते हैं। तो इसको भी आप जो है याद रखना। तो चलिए यहाँ पे थोड़ा सा फाइबर के बारे में देखते हैं। तो क्या क्या है फाइबर, क्या होता है, लॉन्ग होता है, थिन होता है, फ्लेक्सिबल होता है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है। फाइबर जो है वो टू टाइप्स में क्लासिफिकेशन होता है इनका, और ये किस बेसिस पे होता है, उनके ओरिजिन के बेसिस पे, यानी ये कहाँ से प्राप्त किए जाते हैं, या तो नेचुरल फाइबर होते हैं या फिर सिंथेटिक, यानी सिंथेटिक जो कि बनाया जाता है, नेचुरल जो कि यानी हमको प्लांट एनिमल्स इन चीज़ों से नेचुरली मिलता है। तो याद रखना जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं वो क्या क्या होते हैं, जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं वो ऑब्टेन किए जाते हैं प्लांट और एनिमल रिसोर्सेज से, यानी प्लांट और एनिमल सोर्स जो है वो नेचुरल फाइबर का है। तो यहाँ पे देखिए natural fibre are further classified into two types, यानी एक तो वो या तो प्लांट फाइबर होंगे या फिर एनिमल फाइबर होंगे। तो अगर ये प्लांट फाइबर है तो उसका एग्जाम्पल क्या क्या होता है, जैसे कॉटन हो गया, जूट हो गया, जूट के बोरे बनाए जाते हैं ना, तो जूट के बोरे जो बनाए जाते हैं वो जूट से बनाए जाते हैं, यानी ये प्लांट फाइबर हो गए। कॉटन हो गया, ये भी क्या हो गया, प्लांट फाइबर हो गया, क्योंकि ये हम, हमको प्लांट से मिलते हैं। और अगर हम बात करें एनिमल फाइबर की तो यहाँ पे क्या हो जाता है, सिल्क। क्या हो जाता है, सिल्क। जैसे कि आपको पता है सिल्क की साड़ियाँ होती हैं, तो सिल्क की साड़ी जो होती है वो सिल्क जो है वो हमको कहाँ से मिलता है, एनिमल से मिलता है। और अगर हम बात करें सिंथेटिक फाइबर की तो सिंथेटिक फाइबर में यहाँ पे क्या क्या होता है, रेयॉन होता है और क्या होता है, नायलॉन होता है। ये सब क्या होते हैं, हमारे सिंथेटिक फाइबर होते हैं जो कि हम केमिकल प्रोसेस के दौरान यहाँ पे बनाते हैं। तो इसको भी आप जो है याद रखना। तो I hope आपको इसका एक्सप्लेनेशन, उम, समझ में आ ही गया होगा। यहाँ पे क्या था, कौन सा यूज नहीं होता है, तो वो क्या है, हस्क और बोन्स, ये जो है यहाँ पे यूज नहीं होते हैं। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स क्या है, smoke is an example of which kind of, which kind of colloid. यहाँ पे जो कोलाइड्स होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है कि स्मोक कौन से कोलाइड का यहाँ पे एग्जाम्पल है, आपको स्मोक कौन सा कोलाइड है इसका एग्जाम्पल बताना है। तो ये किसका एग्जाम्पल है, सॉल्यूशन का, इमल्सन का, एरोसोल का या फिर जेल का। तो चलिए यहाँ पे NCERT में एक लिस्ट दिया हुआ है जहाँ पे एक टेबल इस तरह से बना हुआ है, उस टेबल को हम देखते हैं ध्यान से और उस टेबल को आपको लर्न करना होगा और उस टेबल को मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी, तो उसको जो है आप वहां से लर्न कर लेना, क्योंकि यहाँ पे अभी आपसे स्मोक पूछा गया है, उसमें से आपसे कुछ भी पूछा, पूछा जा सकता है कि कौन सा वहाँ पे किस प्रकार का कोलाइड है। तो देखिए जो कोलाइड सोल्यूशन होते हैं, जो कोलाइड्स होते हैं सॉरी, उसमें क्या होता है, दो मीडियम होता है, एक होता है डिस्पर्स्ड फेज, एक होता है डिस्पर्जन मीडियम। तो देखिए यहाँ पे डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम, तो आपसे क्या पूछा हुआ है, स्मोक। स्मोक किसका एग्जाम्पल है, एरोसोल का। तो देखिए ये क्या है, स्मोक, स्मोक एग्जाम्पल है एरोसोल का। तो इस तरह से आपको यहाँ पे जितने भी ये दिए हुए हैं यहाँ पे सबस्टांस, इसमें से कुछ भी पूछा जा, पूछा जा सकता है कि बताइए स्मोक किसका एग्जाम्पल है, क्या हो गया, एरोसोल। मिल्क किसका एग्जाम्पल है, वो है इमल्सन का। क्रीम किसका एग्जाम्पल है, इमल्सन का। अगर मान लीजिए यहाँ पे आपसे पूछ लिया गया कि एलॉय पेंट जो है वो किसका एग्जाम्पल है, तो आप क्या बताएंगे, सोलिसोल का। तो इस तरह से आपसे कुछ भी यहाँ पे पूछा जा सकता है। तो देखिए अगर हम सॉलिड सॉलिड की बात करें तो ये सॉलिड सोल बनता है और इसका एग्जाम्पल होता है रूबी ग्लास या फिर एलॉय पेन, सॉरी एलॉय। और अगर हम बात करें सॉलिड लिक्विड सोल, तो यहाँ पे क्या होता है, पेंट और इंक। अगर हम बात करें सॉलिड और गैस की, तो ये क्या बनता है, एरोसोल, और इसका एग्जाम्पल क्या होता है, स्मोक और हेज। अगर हम बात करें यहाँ पे लिक्विड सॉलिड की, तो यहाँ पे बनता है हमारा जेल, जिसका एग्जाम्पल होता है कर्ड एंड चीज। और लिक्विड लिक्विड इससे क्या बनता है, इमल्सन, और इसका एग्जाम्पल होता है मिल्क एंड क्रीम। और लिक्विड गैस की बात करें तो लिक्विड एरोसॉल, जहां पे इसका एग्जाम्पल होता है क्लाउड एंड मिस्ट। तो यहाँ पे जो मिस्ट है ये भी इंपॉर्टेंट है, कर्ड इंपॉर्टेंट है, स्मोक इंपॉर्टेंट है, मिल्क इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप पक्का याद रखना।
और देखिए गैस सॉलिड की बात करें तो सॉलिड फॉर्म, इसका एग्जाम्पल होता है कॉर्क, प्यूमिस स्टोन। और गैस लिक्विड की बात करें तो ये इस, ये होता है फोम और इसका एग्जाम्पल होता है फ्रोस ऑफ एयर। तो फ्रेंड्स इस पूरे टेबल को आपको अच्छे से लर्न करना होगा कि किससे मिलकर क्या बन रहा है और उसका एग्जाम्पल क्या है। तो एक बार देखिए इसको आप याद कैसे कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे क्या है, तीन बार सॉलिड लिया है, तीन बार लिक्विड लिया है, तीन बार सॉरी दो बार गैस लिया है। फिर यहाँ पे एक बार सॉलिड को सॉलिड में मिक्स करो, सॉलिड को लिक्विड में मिक्स करो, सॉलिड में गैस को, यानी यहाँ पे एक बार सॉलिड में सॉलिड लिक्विड गैस को मिक्स किया गया, उसके बाद लिक्विड में सॉलिड लिक्विड गैस को मिक्स किया गया, उसके बाद गैस में सॉलिड लिक्विड को मिक्स किया गया। तो अब यहाँ पे अगर सॉलिड सॉलिड को मिलाएंगे तो सॉलिड सॉल मिलेगा, सॉलिड लिक्विड को मिलाएंगे तो सॉल बनेगा, सॉलिड और गैस को मिलाएंगे तो यहाँ पे एरोसॉल बनेगा, लिक्विड सॉलिड को मिलाएंगे तो जेल बनेगा। तो देखिए अगर सॉलिड लिक्विड को मिला रहे हैं, यानी अगर सॉलिड में लिक्विड को मिला रहे हैं तो ये हमारा सॉल बन गया, लेकिन अगर लिक्विड में सॉलिड को मिला रहे हैं तो हमारा जेल बन गया। तो इस तरह से आप कंफ्यूज मत होना, इसको अच्छे से याद कर लेना। तो देखिए अगर आप चाहें तो इसको लर्न कर सकते हैं ऐसे, जैसे देखिए ट्रिपल एस हो गया ना, एस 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 यानी सॉलिड सॉलिड मिलके सॉलिड सॉल बनाया, और एस एल एस यानी सॉलिड लिक्विड मिलके सॉल बनाया, और एस जी ए यानी सगा सगा, एस जी ए सगा यानी सॉलिड गैस मिलके एरोसॉल बनाया, L S G, L S G यानी लिक्विड सॉलिड मिलके जेल बनाया, एल एल ए यानी लल्ले, आप क्या बोलेंगे लले लले लल्ले, तो क्या हो जाएगा लिक्विड लिक्विड मिलके इमल्सन बनाया, और L G L, L G L लगल, क्या बोल देंगे आप लगल, यानी लिक्विड गैस लिक्विड एरोसॉल बना देगा, और G S S, G S S तो यहाँ पे क्या हो जाएगा गैस सॉलिड मिलके सॉलिड फॉर्म बना देगा, और G L F, G L F तो क्या हो जाएगा, जैसे हम बोल सकते हैं कि गर्लफ्रेंड, गर्लफ्रेंड यानी जी एल एफ गर्लफ्रेंड, तो यानी गैस और लिक्विड मिलके फॉर्म बना देगा। और उसके बाद इसका एग्जाम्पल याद कर लीजिए इस तरह से कुछ कुछ मतलब थोड़ा सा टिप्स ट्रिक्स लगा के, तो इस तरह से इसको आप याद कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, which of the following is an organic acid. यहाँ पे हमको बताना है कि कौन सा ऑर्गेनिक एसिड है। तो देखिए जो ऑर्गेनिक एसिड होते हैं ये क्या होते हैं, ये जनरली वीक एसिड होते हैं, यानी जो ऑर्गेनिक एसिड होते हैं ये कैसे होते हैं, वीक एसिड होते हैं। और अब ये वीक एसिड क्या होते हैं, ऐसे एसिड जो कि हम जब जिसको वाटर में घोलने के बाद ये क्या, क्या करते हैं, ईजिली एच प्लस आयन नहीं देते हैं। क्या करते हैं, ईजिली एच प्लस आयन नहीं देते हैं। तो इसमें से जो ऑर्गेनिक एसिड है वो क्या है हमारा, ऑक्सैलिक एसिड। क्या है, ऑक्सैलिक एसिड।
तो इसको आप याद रखना, क्या है ऑक्जेलिक एसिड हमारा ऑर्गेनिक एसिड है। और कार्बोनिक एसिड क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है H two C O three. Sulphuric acid आपको पता ही है H two S O four. Nitric acid क्या होता है हमारा एच एन ओ थ्री। तो इसको आप याद रखना, ये हमारा क्या होता है, जैसे आप जब इसको वाटर में मिक्स करेंगे तो यहाँ से इजीली एच प्लस आयन दे देगा और ये एच प्लस और ये यहाँ से एच टू प्लस आयन आराम से दे देगा। लेकिन जो ऑर्गेनिक एसिड होते हैं ये वीक एसिड होते हैं, ये इजीली एच प्लस आयन नहीं देते हैं। तो याद रखना ऑर्गेनिक एसिड में हमारा जो होता है वो क्या है, ऑक्जेलिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसको छोड़ दीजिए, मैंने आपको बताया है कि हम सुपर कंडक्टर में इसको मैं आपको बता दूंगी। नेक्स्ट क्या है, kinetic viscosity of a given liquid is the ratio of, यानी जो काइनेटिक विस्कोसिटी होता है ये किसका रेशियो होता है, यहाँ पे आपसे रेशियो पूछा जा सकता है, पूछा जा रहा है। यानी सिंपल सा एक इसका फॉर्मूला होता है, जो काइनेटिक विस्कोसिटी होती है वो होता है coefficient of viscosity upon density. क्या होता है, coefficient of viscosity upon density. तो आप डायरेक्ट इसका फॉर्मूला याद रखिए, जो काइनेटिक विस्कोसिटी होती है वो coefficient of viscosity upon density होता है। और देखिए इसके बेस पे आपसे बहुत करेंगे, न्यूमेरिकल पूछ लेंगे, तो न्यूमेरिकल्स आप कैसे लगाएंगे, जैसे मान लीजिए आपको कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी दे दिया, जो कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी होता है उसको हम दिखाते हैं ईटा से, किससे, ईटा से, यानी उसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं ईटा से। तो अगर आपको ईटा दे दिया यानी कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी दे दिया और डेंसिटी दे दिया, तो आप क्या करेंगे, इजीली डेंसिटी से डिवाइड कर देंगे कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी को, तो आपको क्या मिल जाएगा, काइनेटिक विस्कोसिटी। अगर हम बात करें विस्कोसिटी की तो ये क्या होता है, जैसे मान लीजिए आप यहाँ पे एग्जांपल ले लीजिए वाटर का, क्या है आपके पास यहाँ पे एच टू ओ वाटर है, और मान लीजिए आपको एक कंटेनर में मैंने क्या दे दिया, शहद, क्या दे दिया, शहद यानी हनी दे दिया। अब आप दोनों को पोर कर दीजिए, दोनों को उड़ेल दीजिए फर्श पे, क्या कर दीजिए, दोनों को फर्श पे उड़ेल दीजिए। अब आप देखेंगे जो वाटर है वो इजीली इस तरह से मूव करता आगे बढ़ जाएगा, लेकिन जो शहद है वो बहुत ही कम दूरी में ही रहेगा, यानी वो इजीली मूव नहीं करता है। यानी हम सिंपली बोलें तो कह सकते हैं कि जो शहद होता है वो गाढ़ा होता है, लेकिन जो वाटर होता है वो गाढ़ा नहीं होता, बहुत ही पतला सा होता है, तो हम इसलिए वो मूव कर जाता है। लेकिन जो शहद होता है वो गाढ़ा होने की वजह, वजह से वो मूव नहीं कर सकता। तो हम ये कह सकते हैं जो जितना ज़्यादा गाढ़ा है उसकी विस्कोसिटी उतनी ज़्यादा है, यानी यहाँ पे जो शहद है वो मोर विस्कस हो जाएगा वाटर के अपेक्षा, यानी जो वाटर है वो लेस विस्कस है, जो शहद है वो मोर विस्कस है। तो इस तरह से इसको आप समझ सकते हैं। विस्कोसिटी क्या होती है, ये जो है लिक्विड की प्रॉपर्टी होती है।
नेक्स्ट देखिए solution of which of the following do not show acidic character. यहाँ पे आपको एसिडिक करेक्टर कौन सा नहीं शो करता है ये बताना है। कर्ड, कर्ड क्या होता है? एसिडिक होता है, खट्टा होता है ना, तो ऐसे ही समझ जाइए कर्ड तो होगा ही होगा, यानी ए यहाँ पे होगा, ए यहाँ पे है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यानी ये दोनों ऑप्शन तो पक्का नहीं होगा। और ए यहाँ पे है, यानी या तो वन होगा या तो फोर्थ होगा। अब देखिए ग्लूकोज की बात करें जब हम, तो ग्लूकोज क्या होता है? मीठा होता है। ग्लूकोज क्या होता है? मीठा होता है, स्वीट होता है, यानी ये खट्टा नहीं होता, तो ग्लूकोज तो ऑप्शन होगा नहीं, तो बी यहाँ से होगा नहीं, यानी हमारा आंसर हो जाएगा डी एंड ए। अब डी में क्या होता है? अमीनो एसिड। अब इसके नाम में ही है एसिड, तो ये होगा ही खट्टा, तो क्या हो जाएगा? कर्ड एंड एमिनो एसिड। और अगर हम बात करें अल्कोहल की, तो आप में से कोई पिया होगा तो बता देना कैसा लगता है, खट्टा लगता है, मीठा लगता है या कैसा लगता है। तो ये जो है आप लोग बताना कि अल्कोहल कैसा लगता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा right answer, curd and amino acid, ये क्या होते हैं, सॉरी डी यहाँ पे होगा फोर्थ नंबर, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा D and A. Solution of which of the following do not show acidic character, D and A, यानी यहाँ पे एक सेकेंड, सॉरी सॉरी सॉरी, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे डू नॉट शो, मैं आपको बार बार बता रही हूँ कि इस तरह से आप ध्यान रखना कि वहां पे नॉट पूछा, एक्सेप्ट पूछा और खुद ही गलती कर रही हूँ, तो माफ करना। यहाँ पे क्या है, डू नॉट शो, कौन सा शो नहीं करता, तो यहाँ से हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ग्लूकोज एंड एल्कोहल, यानी B and C, B and C हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी एंड सी, क्योंकि यहाँ पे डू नॉट शो पूछा है, ये नहीं पूछा कि कौन सा शो करता है, ये पूछा कौन सा शो नहीं करता। तो इस तरह का मिस्टेक आप भी एग्जाम में करके मत आना, बहुत ही ध्यान से पढ़ना और फुल कॉन्शियसनेस के साथ में वहाँ पे क्वेश्चन को पढ़ना, कहाँ पे नॉट पूछा है, कहाँ पे क्या पूछा है, इस तरह से। और आजकल तो मोस्टली कंफ्यूज करते हैं इस तरह से पूछ पूछ के कि नॉट करेक्ट, इनकरेक्ट, इस तरह से। तो नेक्स्ट क्या है, latent heat correspond to the change in heat at constant, यानी जो लेटेंट हीट करस्पॉन्ड करता है change in heat at constant, यानी किस कांस्टेंट पे, वहां पे क्या कांस्टेंट रहता है, temperature, volume, pressure, temperature, volume and pressure. तो चलिए लेटेंट हीट के बारे में मैं आपको अभी बताती हूँ।
तो देखिए इससे आपको ये समझ आ सकता है जो लेटेंट हीट होता है, देख, देखिए जैसे मान लीजिए जो, जो लेटेंट हीट होता है, जब भी हम जैसे मान लीजिए सॉलिड यहाँ पे चेंज होके सॉरी जो सॉलिड है उसका फेज चेंज हो रहा और ये सॉलिड कन्वर्ट हो रहा लिक्विड में, या फिर लिक्विड जो है इसका फेज कन्वर्ट होके ये चेंज हो रहा गैस में। तो यहाँ पे जब यानी temperature remains constant as solid turn to liquid, यानी जब जिस समय पे सॉलिड लिक्विड में चेंज हो रहा होता है उस समय टेम्परेचर क्या होता है, कांस्टेंट रहता है, जिसको हम बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। और जिस समय में लिक्विड चेंज होता है गैस में, और उस समय जो टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट, यानी जो कांस्टेंट टेम्परेचर, उसको हम क्या बोलते हैं, लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन। यानी आपसे पूछा था कि जो लेटेंट हीट होता है उसमें क्या कांस्टेंट रहता है, तो याद रखना लेटेंट हीट किससे रिलेटेड है, जब भी कोई सबस्टांस अपना फेज चेंज करता है, यानी फेज चेंजिंग से ये कॉन्सेप्ट रिलेटेड होता है। और यहाँ पे टेम्परेचर हमेशा कांस्टेंट होता है, चाहे सॉलिड लिक्विड में चेंज हो या फिर लिक्विड गैस में। यानी जो लेटेंट हीट का कॉन्सेप्ट है ये फेज चेंजिंग से रिलेटेड है, यानी फेज चेंज से रिलेटेड है। तो इसको आप याद रखना, यहाँ पे टेम्परेचर क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो ये आपको समझ आ गया होगा, latent heat correspond to the change in heat at constant temperature, इसको आप याद रखना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Which of the following will take the shape of an open container in which it is kept? यानी यहाँ पे पूछा जा रहा है आपके पास एक कंटेनर है और यहाँ पे क्या कर रहे हैं आप, हाँ, which one of the following will take the shape of an open container in which it is kept. मान लीजिए यहाँ पे सबसे पहले आप पेबल्स, पेबल्स क्या होते हैं, कंकड़। आप इस कंटेनर में क्या डालते हैं, पेबल्स यानी कंकड़ डालते हैं। तो पूछा जा रहा कि इसमें से, इन चारों में से क्या डालेंगे इस कंटेनर के अंदर कि ये पूरे कंटेनर की जगह को ऑक्यूपाई कर ले, यानी पूरे में फैल जाए। पेबल्स यानी कंकड़, मान लीजिए आपने एक ग्लास में कंकड़ डाला तो कंकड़ तो जहां गया वहीं पड़ा रहेगा, ऐसा थोड़े ना है कि आपने कंकड़ को डाला और वो पूरे ग्लास में भर गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे पेबल्स नहीं होगा। अब आप आइस क्यूब लीजिए, आप आइस क्यूब लीजिए और उसको ग्लास में डालिए, तो क्या वो पूरे ग्लास की जगह को ले लेगा? नहीं लेगा। आप फिर यहाँ पे चिली पाउडर, पाउडर यानी मिर्च पाउडर डालिए, तो क्या वो पूरे ग्लास की जगह को ले लेगा? नहीं लेगा, वो भी जहां डालेंगे वहीं पड़ा रहेगा। लेकिन अगर आप बात करिए ऑक्सीजन गैस की, तो गैस क्या होते हैं, इनके कण काफी दूर दूर होते हैं, और गैस जो है इसको आप ऐसे भी याद रख लेना कि गैस को हम किसी भी कंटेनर में डाल दें, वो क्या करता है, उसकी जगह को ऑक्यूपाई कर लेता है, वो पूरे में फैल जाता है। गैस क्या होता है, गैस तो पूरे में फैल ही जाता ना। अगर आप एक ग्लास में गैस को डालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वो पूरे ग्लास में भर जाएगा गैस। ऐसा नहीं है कि वो एक जगह पे पड़ा रहेगा। तो ये तो इजी सा कॉन्सेप्ट है, ये आसानी से आपको ये समझ में आ गया होगा। तो क्या हो जाएगा, चाहे कोई भी गैस हो, चाहे वो ऑक्सीजन हो, सल्फर हो, नाइट्रोजन हो, ऑक्सीजन हो, हाइड्रोजन हो, कुछ भी गैस हो, कोई भी गैस हो, यहाँ पे ऐसा नहीं है कि केवल ऑक्सीजन गैस ही, कोई भी गैस होगा वो क्या करेगा, आप उसको जिस भी कंटेनर में डालेंगे वो उसके शेप को गेन कर लेगा, यानी उसके शेप में ही अपने आप को वो ढाल लेगा।
अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, select the odd one from the common IUPAC name given below. यानी यहाँ पे आपको क्या करना है, ऑड बताना है। ऑड यानी ऑड मीन्स जब भी आपसे पूछे ऑड यानी आपको उसमें से क्या बताना है, इनकरेक्ट, यानी उन तीनों से एक डिफरेंट होगा। कभी-कभी इनकरेक्ट हो सकता है, कभी-कभी करेक्ट तो होगा लेकिन उन तीनों से मैच नहीं करेगा, यानी तीन ऑप्शन तो मैच करेंगे, एक नहीं मैच करेगा। तो देखिए ऑड बताना यानी इनकरेक्ट बताना है। तो देखिए <coughs> C three H seven O H, तो जब हम आईयूपीएसी नेमिंग करते हैं तो वहां पे हम कुछ वर्ड रूट पढ़ते हैं। तो इसमें हम जिसमें हम देखते हैं C one, C two, C three, C four, C five, इस तरह से देखते हैं। तो वहां पे हम क्या देखते हैं, जो सी वन होता है उसके लिए हम वर्ड रूट क्या यूज करते हैं, मेथ। क्या यूज करते हैं, मेथ। सी टू के लिए एथ, सी थ्री के लिए प्रोप, सी फोर के लिए ब्यूट, सी फाइव के लिए पेंट, सी सिक्स के लिए हेक्स, सी सेवन के लिए हेप्ट, सी एट के लिए ऑक्ट, सी नाइन के लिए नॉन, सी टेन के लिए डेक। तो इसको जो है आप याद रखना। तो अब यहाँ पे देखिए सी थ्री, सी थ्री है यानी क्या आएगा, प्रोप। क्या आएगा, प्रोप। और C three H seven O H, जब आप इसके स्ट्रक्चर को ड्रॉ करेंगे तो क्या आएगा, सी थ्री यानी तीन बार सी है, एच सेवन यानी यहाँ पे क्या लग गया, तीन दो पांच, यहाँ पे पांच ओ एच, पांच हाइड्रोजन को हमने लगा दिया, और क्या है एक ओ एच है, और यहाँ पे दो हाइड्रोजन बच गया तो वो एक यहाँ लग जाएगा एक यहाँ, तभी तो कार्बन की वैलेंसी पूरी होगी। तो यहाँ पे देखिए C three H seven O H, इस तरह से इसका स्ट्रक्चर हो गया। तो इसको हम क्या बोलते हैं, तो देखिए वन टू थ्री, जिधर पे फंक्शनल ग्रुप लगा होता है उधर से नंबरिंग करते हैं। तो यहाँ पे वन, यहाँ पे हो जाएगा वन, इस कार्बन पे टू, इस कार्बन पे थ्री, यानी यहाँ पे तीन कार्बन है, तो ये क्या हो जाएगा, प्रोप, प्रोप। और देखिए यहाँ पे सारे के सारे सिंगल बॉन्ड हैं तो क्या हो जाएगा, एन, क्या हो गया, प्रोपेन। अब देखिए वन पे क्या लगा हुआ, जिस नंबर पे फंक्शनल ग्रुप लगा होता है उसको वो नंबर दे देते हैं। तो वन पे क्या लगा हुआ है, ऑल, और यहाँ पे मतलब इसको हम, इसका नाम क्या हो गया, प्रोपेन वन ऑल, या फिर इसका कॉमन नाम देखेंगे तो क्या हो जाएगा, प्रोपाइल एल्कोहल। अब यहाँ पे सेकंड देखिए C H three O H, इसी तरह से ये भी होगा, लेकिन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी एच थ्री, यानी यहाँ पे एक ही कार्बन है और इस तरह से तीन एच लगा दिया, एक ओ एच लगा दिया हमने, तो ये क्या हो गया हमारा मिथेनॉल, यानी इसी को या फिर हम बोल सकते हैं क्या, मिथाइल एल्कोहल। क्या बोलते हैं, मिथाइल एल्कोहल या फिर मिथेनॉल। तो ये हो गया, ये भी हमारा करेक्ट है। अब देखिए यहाँ पे बात करते हैं सी वाले की, तो ये क्या हो जाएगा, सी फोर एच नाइन, यानी यहाँ पे चार कार्बन हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ हाइड्रोजन हो गया, एक ओ एच लग गया, ये एक है, एक ओ एच लग गया, सारे के सारे सिंगल बॉन्ड हैं, तो क्या हो जाएगा वन, इधर से वन टू थ्री फोर, यहाँ पे चार कार्बन है तो फोर ब्यूटेन और OH है तो ऑल, या फिर इसी को हम ब्यूटाइल एल्कोहल, यानी यहाँ पे इसका आईयूपीएसी नेम और कॉमन नेम दोनों दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे लिखा भी गया है क्वेश्चन में क्या है, odd one from the common and IUPAC naming, यानी यहाँ पे इस, ये हो गया इसका आईयूपीएसी नेम, ये हो गया कॉमन नेम, ये हो गया आईयूपीएसी नेम, ये हो गया कॉमन नेम। तो इस तरह से ये तीनों तो सही हैं, लेकिन अब आप बात करिए यहाँ पे C two H three O H की, तो देखिए C two H three O H दो कार्बन हो गया, तीन यहाँ पे क्या हो गया हाइड्रोजन हो गया, एक ओ एच लग गया, लेकिन यहाँ पे तो तीन हाइड्रोजन हो गया, एक ओ एच हो गया, दो कार्बन हो गया, लेकिन इस, इस कार्बन की क्या वैलेंसी पूरी हुई, इसकी वैलेंसी पूरी हुई नहीं हुई। यहाँ पे तो हमको और दो हाइड्रोजन चाहिए ना, तब इसकी वैलेंसी पूरी होगी, यानी ये इथेनॉल नहीं है। <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, ये इथेनॉल नहीं है, इसका स्ट्रक्चर यहाँ पे गलत है, तो याद रखना। यानी यहाँ पे सी टू एच थ्री की जगह क्या होना चाहिए था, सी टू एच फाइव, दो हाइड्रोजन और होने चाहिए थे, तो ये हमारा सही होता। तो यानी अगर हम इस क्वेश्चन के हिसाब से देखेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, C two H three O H, यानी यही हमारा रॉन्ग है, तो रॉन्ग है तो हमसे रॉन्ग पूछा हुआ है, यानी ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। जो इथेनॉल होता है वो क्या होता है, C two H five O H, ये तो आपको डायरेक्टली भी पता होगा, लेकिन मैंने आपको बता दिया इस बेस पे कोई भी क्वेश्चन और पूछा जाता है तो आप उसको इजीली कर पाएंगे। तो देखिए आईयूपीएसी नेमिंग जो है इसके बहुत सारे रूल्स होते हैं, इसके रूल्स होते हैं, उस रूल्स को लगा के हमको इसकी नेमिंग करनी होती है। हो सकता है आपको ये ना समझ में आया हो कि ये फंक्शनल ग्रुप क्या है, इ-, इधर से नंबरिंग क्यों किया, ये सब आपको डिटेल जो है मैं एक अलग वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगी, जहां पे मैं आपको बता दूंगी कि आईयूपीएसी नेमिंग कैसे करते हैं और आपसे वहां पे क्या-क्या पूछा जा सकता है। अगर हम बात करें आईयूपीएसी नेमिंग होती है हाइड्रोकार्बन्स की, जहां पे हम एल्केन्स, एल्कीन्स, एल्काइंस ये सब देखते हैं। फिर यहाँ पे होता है IUPAC naming of benzene derivative, और यहाँ पे होता है IUPAC naming of cycloalkane. तो इस तरह से बहुत सारे आईयूपीएसी नेमिंग बहुत बड़ा एक चैप्टर है, कॉन्सेप्ट है, तो आपसे क्या-क्या पूछा जा सकता है उसको हम एक सेपरेट वीडियो में बता, बना देंगे, क्योंकि ऐसा नहीं है आपसे मतलब कुछ भी पूछ सकते हैं, कोई भी कंपाउंड दे देंगे फिर पूछ लेंगे कि बताइए इसका आईयूपीएसी नेमिंग क्या है, तो उसके माध्यम से आप इसको कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको एक अलग वीडियो प्रोवाइड हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, the radiant energy of the sun results from the process of. जो रेडिएंट एनर्जी है, जो सनलाइट आती है, वो किसका प्रोसेस होता है, तो याद रखना ये होता है न्यूक्लियर फ्यूजन का एग्जाम्पल। क्या होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, which of the following material did people use in ancient time for making cloth. यानी पुराने जमाने में लोग जो है एंशिएंट टाइम में क्लोथ बनाने के लिए क्या यूज करते थे, leaves of trees, newspaper, metal foils या फिर एनिमल स्किन एंड फर्स। तो याद रखना पुराने जमाने में यानी एंशिएंट टाइम की बात कर रहे हैं, <clears throat> प्राचीन काल की बात हो रही है, तो यहाँ पे न्यूज़पेपर तो होते ही नहीं थे, मेटल फॉइल जैसी चीजें तो होती नहीं थी, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे लीव्स ऑफ ट्री यानी जो पेड़ के पत्ते होते थे उसको अपना <clears throat> सॉरी फ्रेंड्स, क्लॉथ बनाने में यूज करते थे या फिर एनिमल स्किन या फर्श को यूज करते थे। तो क्या हो जाएगा, ए एंड डी, क्या हो जाएगा, यानी वन एंड फोर्थ, यानी फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। देखिए अगर जैसे मान लीजिए मैंने एक्सप्लेन किया और गलती से वो किसी और ऑप्शन पे टिक हो गया तो आप उसको मतलब उतना ध्यान से सुन लिया करिए, ऐसा नहीं है कि फिर उसके लिए चिल्लाने लगो गलत हो गया गलत हो गया, ऐसे शोर नहीं मचाना है। तो क्या हो जाएगा, वन एंड फोर्थ। देखिए यहाँ पे द रेंज ऑफ ये है टेन की पावर माइनस सिक्सटीन, क्या है, टेन की पावर माइनस सिक्सटीन, टेन की power minus sixteen metre force is of the order, यानी यहाँ पे कौन सा फोर्स है जिसका रेंज होता है टेन की पावर माइनस सिक्सटीन। तो इसको याद रखना फ्रेंड, जो रेंज होता है टेन की पावर माइनस सिक्सटीन, ये रेंज होता है वीक न्यूक्लियर फोर्स का, वीक न्यूक्लियर फोर्स का। अब यहाँ पे देखिए एक पॉइंट याद रखना आप, जो वीक न्यूक्लियर फोर्स होता है इसका रेंज तो यहाँ पे पूछा गया, इसको छोड़िए। जो वीक न्यूक्लियर फोर्स होता है, वीक न्यूक्लियर फोर्स ये जो है वीक होता है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स से, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स से ये वीक होता है, लेकिन इसके नाम में क्या है, वीक न्यूक्लियर फोर्स, तो हमको लगेगा कि यही वीकेस्ट होता है, यानी सबसे ज्यादा वीक यही होता है, पर ऐसा नहीं है। Weak nuclear force strong nuclear force से वीक है, लेकिन ये ग्रेविटेशनल फोर्स से क्या होता है, स्ट्रांग होता है। Weak nuclear force strong nuclear force से वीक होता है, लेकिन ग्रेविटेशनल फोर्स से स्ट्रांग होता है। इस पॉइंट को आप ध्यान रखना, और ये भी ध्यान रखना कि पूरे यूनिवर्स में सबसे वीकेस्ट फोर्स जो होता है वो होता है ग्रेविटेशनल फोर्स। क्या होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स। तो इस पॉइंट को आप याद रखना, अगर आपसे पूछते हैं वीकेस्ट फोर्स क्या होता है तो वो होता है ग्रेविटेशनल। वीक न्यूक्लियर को नहीं बोलिएगा आप, यहाँ पे क्या होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है वो सबसे वीक होता है। लेकिन आपसे क्या पूछा हुआ है, रेंज ऑफ टेन की पावर माइनस सिक्सटीन, ये किस फोर्स का रेंज है, तो ये है हमारा वीक न्यूक्लियर फोर्स का, इसको आप याद रखना। नेक्स्ट क्या है, a series of organic compound having the same functional group but different C H two group is called. तो ये तो डेफिनेशन ही है कि मतलब ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड जो कि जिसका फंक्शनल ग्रुप तो सेम होता है लेकिन उसका सी एच टू ग्रुप से वो डिफरेंट होता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे सी एच फोर है तो इसका आप जो आंसर है वो तो है हम, हमारा होमोलोगस सीरीज। तो अब देखिए जो सी एच फोर है अगर इसका हम होमोलोगस सीरीज बनाना चाहे तो क्या बनेगा, अब यहाँ पे आपको सी एच टू जोड़ना होगा, क्या करना होगा, सी एच टू जोड़ना होगा तो इसका होमोलोगस आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा, सी टू और फोर एच है, दो एच, दो एच और जुड़ेगा सी टू एच सिक्स, यानी सी एच फोर और सी टू एच सिक्स क्या है, दोनों आपस में होमोलोगस हैं। क्या है, होमोलोगस हैं। यानी ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसमें कि सेम फंक्शनल ग्रुप होता है लेकिन वो सी एच टू ग्रुप से क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं।
जैसे अगर हम बात करते हैं सी टू एच सिक्स की ही, तो अगर हम इसका होमोलोगस सीरीज बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, सी एच टू ऐड करना है तो क्या हो जाएगा, सी थ्री एच एट। अब ये जो है C three H eight C two H six का होमोलोगस हो गया। तो इस तरह से ये डिफरेंट डिफर करते हैं सी एच टू ग्रुप से, लेकिन इनका फंक्शनल ग्रुप क्या होता है, सेम होता है। इस पॉइंट को आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखिए, which of the following statement about diamond and graphite is true. यहाँ पे आपको डायमंड और ग्रेफाइट के बारे में ट्रू स्टेटमेंट बतानी है। They have same electrical conductivity, they have same crystal structure, they have same degree of hardness, या फिर नन ऑफ द अबव। तो चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो देखिए जो ग्रेफाइट होते हैं और डायमंड, ये दोनों के दोनों क्या होते हैं, कार्बन एलिमेंट होते हैं। They are allotropes of carbon. अभी मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था जहां पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि कार्बन के एलोट्रॉप्स क्या क्या हैं। तो देखिए they are allotropes of carbon. Graphite and diamond are able to similar chemical characteristic, यानी इनके जो केमिकल करेक्टरिस्टिक हैं वो सिमिलर हो सकते हैं। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, they can show the same chemical changes, यानी इनके इनमें केमिकल चेंजेस भी सेम हो सकती हैं। Graphite is present in sheet और लेयर ऑफ कार्बन एटम, ये सब छोड़िए आप। ये देखिए यहाँ पे graphite and diamond can not have the same degree of hardness, यानी इन दोनों की डिग्री ऑफ हार्डनेस सेम नहीं होती है because of different arrangements and bonding of carbon atom. यानी जो ग्रेफाइट होता है और जो डायमंड होता है, तो मैंने आपको कार्बन एंड इट्स कंपाउंड में बताया हुआ है कि दोनों का अरेंजमेंट क्या होता है, डिफरेंट होता है, और इस वजह से यानी इनका डिफरेंट अरेंजमेंट होने की वजह से इनकी डिग्री ऑफ हार्डनेस भी क्या होती है, अलग होती है। क्या होती है, अलग होती है, ये सेम नहीं होती। और यहाँ पे देखिए ग्रेफाइट हैज वीक बॉन्डिंग, जो ग्रेफाइट होता है वो वीक बॉन्डिंग यहाँ पे होती है, जो डायमंड होता है यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होती है, और ये क्या होता है, हार्ड होता है और सॉलिड होता है। और यहाँ पे देखिए जो इनकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होती है ग्रेफाइट और डायमंड की, वो भी क्या होती है, कैन नॉट हैव सिमिलर, यानी ये भी सिमिलर नहीं होती है। तो देखिए यहाँ पे क्या है ऑप्शन में हमारा, they have same electrical conductivity, नहीं, अभी हमने देखा कि इसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी क्या होती है, सेम नहीं होती है। क्या होती है, सेम नहीं हो सकती। और यहाँ पे देखिए they have same crystal structure, नहीं, इनका जो स्ट्रक्चर है वही तो डिफरेंट है, यानी उसका ही अरेंजमेंट तो डिफरेंट है, तो दोनों स्ट्रक्चर सेम नहीं होते हैं। They have same degree of hardness, ये भी नहीं, क्योंकि उनका जो अरेंजमेंट है वो क्या है, डिफरेंट है, इस वजह से यहाँ पे सेम डिग्री ऑफ हार्डनेस नहीं होती है। तो हमारा राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हमसे ट्रू पूछा है तो ट्रू हो जाएगा नन ऑफ द एबव, यानी इसमें से कुछ भी सही नहीं है।
नेक्स्ट क्या है, ओजोन होल्स रिफर्स टू, यानी ओजोन होल क्या है, hole in ozone layer, decrease in the ozone layer in troposphere, decrease in, ऐसा तो कुछ नहीं, decrease in thickness of ozone layer, हाँ थिकनेस की बात कर सकते हैं यहाँ पे, डिक्रीज इन ओजोन लेयर ऐसा कुछ भी नहीं है, होल इन ओजोन लेयर ऐसा भी नहीं है, decrease in the thickness of ozone layer in stratosphere या फिर increase in thickness of ozone layer in troposphere. अब आपको यहाँ पे ये देखना है जो ओजोन होल्स होता है वो होता कहाँ पे है, स्ट्रेटोस्फीयर में या फिर ट्रोपोस्फीयर में। तो आप देखेंगे जो ओजोन होल है उसकी थिकनेस जो है वो इंक्रीज नहीं हो रही, बढ़ नहीं रही है, वो कम हो रही है, डिक्रीज हो रही है। और वैसे भी आप देखेंगे ओजोन होल्स जो है वो हमारा स्ट्रेटोस्फीयर में होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, decrease in thickness of ozone layer in stratosphere. इससे कंफ्यूज मत होना कि ozone holes refers to hole in ozone layer, ऐसा नहीं है। यहाँ पे उसकी थिकनेस क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, और ओजोन होल जो है इसका कॉन्सेप्ट जो रेफर करता है वो है स्ट्रेटोस्फीयर। और इसको याद कैसे करेंगे आप, ओस, ओस यानी ओ एस, ओ एस या फिर ओस, इस तरह से, यानी जो ओजोन है वो स्ट्रेटोस्फीयर का कॉन्सेप्ट है, इस तरह से आप इसको याद कर लेना। नेक्स्ट है cinnabar is an ore of, तो इसके पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बताया था जो ओर, तो वहाँ पे मैंने आपको बहुत सारे ओर्स का नाम बताया हुआ था, मतलब उनका बहुत सारे एलिमेंट, उनके क्या-क्या और हो सकते हैं, कुछ कुछ छोटी छोटी सी ट्रिक्स भी बताई थी, सारे की नहीं कुछ की, तो उसको आप याद कर लेना। उसको मैंने टेलीग्राम पे शेयर कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा तो देख लीजिए। वहाँ पे इस वीडियोज में मैं जितने भी थोड़े थोड़े से मतलब जो भी चार्ट वगैरह यूज करेंगी वो सब वहाँ पे शेयर कर दूंगी। तो देखिए cinnabar is an ore of, जो सिनेबार होता है ये किस, अ, ये किसका ओर होता है, तो मैंने आपको क्या बताया था, मर्सी, ये बताया था ना, मर्सी, मर्सी। तो सिनेबार, सिनेबार किसका होता है, मरकरी का ओर होता है। तो मरकरी का क्या हो जाएगा, एच जी, क्या हो जाएगा, एच जी, मर्सी, मरकरी का जो ओर है वो सिनेबार, यानी यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, एच जी। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं, बाकी का देखेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो इस वीडियोज के बारे में आपका फीडबैक क्या है, आपको एक्सप्लेनेशन कैसा लगता है, क्वेश्चन कैसे लगते हैं, आप सब कुछ बता सकते हैं। कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है, आप वहाँ पे जो भी चाहें लिख सकते हैं। तो अपना फीडबैक देना मत भूलना। इस वीडियो में ही तक मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, be happy, be positive.